पारावत योग, ये राजयोग है और कैसे बनता है जरा इसे देखिए। ज्योतिष शास्त्र कहता है कि लग्न में चंद्रमा हो, चतुर्थ में देवगुरु बृहस्पति हो और दशम भाव में शुक्र हो और जन्म कुंडली में शनिदेव कहीं भी बैठे हों, या तो उच्च राशि में हों या स्वराशि में हों, तो ये पारावत योग है। और इस योग में जन्मा जातक धन कुबेर होता है, राजा के सदृश जीवन व्यतीत करता है। अब इस सूत्र को जब आपने सुना तो बहुत कठिनाई नहीं है इसको समझना, बहुत कठिन नहीं है इसमें कुछ भी। जरा ध्यान से देखिए तो मैंने बताया था कि लग्न में चंद्रमा अति विशिष्ट कारक होते हैं। देव गुरु बृहस्पति चतुर्थ में हो तो कालपुरुष की कुंडली में चतुर्थ भाव में कर्क राशि होती है और कर्क राशि में देवगुरु उच्च के होते हैं। दशम में शुक्र, तो यहां देखा जाए तो गुरु और शुक्र दोनों से चंद्रमा केंद्र में हो जाएंगे तो गजकेसरी योग का निर्माण हो जाएगा। और वहीं चतुर्थस्थ गुरु की दृष्टि शुक्र पर होगी, शुक्र जो कि ऐश्वर्य के कारक हैं। चंद्रमा जो जातक के व्यक्तित्व को बड़ा भव्य बनाएगा, आकर्षक बनाएगा, सौम्य बनाएगा। गुरु की दृष्टि दशम, गुरु और शुक्र का दृष्टि संबंध जातक को जीवन में उसके भव्यता, सौख्य, सुखद स्थिति प्रदान करने वाला है। तो वहीं शनिदेव का जन्म कुंडली में उच्च राशि में अथवा स्वराशि में होना जातक के जीवन काल में उसको आजीविका, अत्यंत श्रेष्ठ आजीविका प्रदान करने वाला बनेगा। जातक नौकर चाकरों से घिरा हुआ रहने वाला, यानी बेहद शानदार जीवन, सुखद जीवन। तो ये योग अब कई बार राजयोगों के बारे में मैं समझाता रहा हूं। ये, ये योग जिस तरह का मैंने स्थिति, जिस तरह की स्थिति मैंने आपको बताई, या तो ये अक्षरशः घटित हो रहा हो या इससे संबंधित स्थिति भी बन रही हो। अब इससे संबंधित स्थिति को समझाना यहां मुश्किल है, तो कभी अगर स्थिति ऐसी आई तो मैं प्राच्य ज्योतिष विज्ञान पर बताऊंगा कि ये योग जरूरी नहीं है कि अक्षरशः ऐसे हो तभी ये राजयोग माना जाएगा। पारावत योग निसंदेह श्रेष्ठ राजयोग है और जिस स्थिति में मैंने आपके सम्मुख विवरण दिया ऐसी स्थिति है तो इसमें कहीं कोई दो मत है ही नहीं कि राजा के समान जीवन तो होना ही है। फिर भी अगर कुछ और स्थितियां कुंडली में, यानी दो तीन बातें मिल रही हैं, कुछ नहीं मिल रहा है, तब भी वो योग कैसे प्रभावी होगा, कभी भविष्य में चर्चा अवश्य होगी।